आज फिर उपस्थित हूँ एक bsnl से जुड़ी वीडियो को लेकर। दोस्तों, काफ़ी समय बाद ये वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ और काफ़ी अच्छी न्यूज़ आई है, तो चलिए जानते हैं आज की इस न्यूज़ को। दोस्तों, मैं आपके लिए बता दूँ कि फोर जी का जो टेंडर कैंसिल कर दिया गया, पिछली बार जो कि चाइना से इसका टेंडर हुआ था उसको कैंसिल कर दिया गया है। कोई भी चाइनीज़ माल इंडिया में यूज नहीं होगा, क्योंकि जो सरहद पर काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हुई है, काफ़ी ज़्यादा लड़ाई हुई है, उसमें शहीद हुए हैं कुछ सैनिक हमारे भी। तो दोस्तों, आपके लिए बताऊं कि जो चाइनीज़ एप्लीकेशन है या चाइनीज़ जो भी माल है, हर एक इंडिया के अंदर बंद कर दिया गया है। तो दोस्तों चलिए जानते हैं इसके बारे में और जून की सैलरी के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले जानते हैं आज की इस खास रिपोर्ट के बारे में। न्यू नीति आयोग की सिफारिश के खिलाफ bsnl कहा, फोर जी टेंडर से चीनी कंपनियों को बाहर करने से घाटा और बढ़ेगा। दोस्तों, ये कह रहे हैं कि चीनी कंपनियों से अगर हम माल नहीं खरीदते हैं तो घाटा bsnl का और बढ़ेगा। तो दोस्तों, केंद्र सरकार के थिंक टैंक कहे जाने वाले नीति आयोग ने हाल ही में सरकार को सलाह देते हुए कहा था कि bsnl के फोर जी नेटवर्क से चीन समेत तमाम विदेशी कंपनियों को बाहर रखा जाना चाहिए। हालांकि इसके विपरीत खुद bsnl इसके फैसलों को लेकर सहज नहीं दिख रहा। सूत्रों के मुताबिक फोर जी नेटवर्क के टेंडर से विदेशी वेंडर्स को बाहर रखने की पहल को लेकर bsnl का कहना है कि इससे उसे बड़ा नुकसान होगा। नीति आयोग ने सरकार से अपनी सिफारिश में कहा था कि bsnl के फोर जी नेटवर्क में स्थानीय स्तर पर डिजाइन, डेवलप और मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट का ही इस्तेमाल किया जाना चाहिए। दोस्तों, आपके लिए बता दें कि जो नीति आयोग है, नीति आयोग ने ये कहा है और जो bsnl है, bsnl इसकी अवहेलना कर रहा है। ये कह रहा है bsnl कि अगर अब चीनी कंपनी या फिर जितने भी अदर कंट्रीज़ की जो विदेशी कंपनियां हैं, अगर उनसे हम सामान नहीं खरीदते, इक्विपमेंट नहीं खरीदते हैं, तो दोस्तों फिर से जो है bsnl और ज़्यादा घाटे में चला जाएगा। नीति नीति आयोग की इस सिफारिश को लेकर bsnl के अधिकारियों का कहना है कि इस फैसले से कंपनी का वो बड़ा नुकसान होगा, जबकि सरकार ने कर्ज के संकट से उबारने के लिए सत्तर हज़ार करोड़ रुपए का पैकेज भी जारी किया है। कंपनी के सूत्रों का कहना है कि Nokia, Ericsson, Samsung, ZTE and Huawei जैसे कंपनी को टेंडर की रेस से यदि बाहर रखा जाएगा तो कई उपकरणों की कीमत 25 परसेंट तक बढ़ जाएगी। अधिकारियों का कहना है कि यह एक तरह का विरोधाभास ही है कि एक तरफ सरकार कंपनी को बचाने के लिए पैकेज जारी कर रही है तो दूसरी तरफ उसके ही एक फैसले के चलते लागत में इजाफा हो जाएगा।
दोस्तों, अधिकारियों का ये कहना है कि अपनी 4G तकनीक के लिए निजी कंपनियों पर स्वदेशी कंपनियों से खरीद को लेकर रोक कोई कोई रोक नहीं है। ऐसे में बीएसएनएल के लिए यह नियम लागू करना एक तरह से उसे टेलीकॉम मार्केट में रेस से बाहर करने जैसा होगा। बीएसएनएल ने कहा है कि उसने नई तकनीक को लेकर पूरी चर्चा के बाद टेंडर का फैसला लिया है और उसमें किसी भी तरह का दाखिल दखल चिंता बढ़ाने वाला है। दोस्तों, जो टेंडर है और उसका जो टेंडर किया है उसमें अगर ये रिपोर्ट उसमें लागू होती है कि इंडिया से सामान खरीदा जाएगा तो ये एक चिंता का विषय है। दोस्तों, बता दें कि ऑलरेडी कंपनियां घाटे में चल रही हैं और दोस्तों सत्तर हज़ार करोड़ रुपए, उनहत्तर हज़ार करोड़ रुपए का पैकेज दिया था 2019 अक्टूबर में, 23 अक्टूबर को ये पास हुआ था। लेकिन दोस्तों आपके लिए ये बता दें कि वो पैसा अभी तक पूरा नहीं दिया गया है, केवल बीआरएस का कुछ पैसा दिया गया है। ना तो कंपनियां जो है, जो सरकार है ना तो वो रेवल पैकेज का पैसा ही दे रही है और ना ही सामान चाइनीज़ कंपनियों से खरीदने दे रही है या फिर जो विदेशी कंपनियां उनसे खरीदने दे रही हैं। दोस्तों बता दें कि यहाँ 25% यानी इंडिया के अंदर बात करें तो 25% तक जो है इंक्रीजमेंट देखने को मिलता है इसकी कीमत में। खासतौर पर बीएसएनएल के कर्मशल तरीके से संचालन में भी इसे बाधा पहुंचेगी। सूत्रों के मुताबिक नीति आयोग की मीटिंग के दौरान बीएसएनएल के सीएमडी पी के पुरवार ने कहा, टेंडर पब्लिक डोमेन में है और कोई भी बोली लगा सकता है। बीएसएनएल को 40 वाट के ट्रांसमिशन की ज़रूरत है जो रेडी टू यूज़ हो और तुरंत लागू किया जा सके। दोस्तों एक मीटिंग हुई थी, उसमें ये उन्होंने बोला है कि कोई भी बोली लगा सकता है टेंडर की। तो चलिए दोस्तों देखते हैं जल्दी से टेंडर इसका हो जाएगा। जब मामला इतना गर्मा रहा है तो काफ़ी समय से तो मामला बिल्कुल ठंडा ही पड़ा था और जो कि एक चिंता का विषय था बहुत बड़ा। तो दोस्तों आपके लिए ये भी बता दें कि बीएसएनएल का 4G आने में ज़्यादा टाइम नहीं है, चाहे तो विदेशी कंपनियों से ख़रीदा जाए चाहे इंडिया की ही कंपनियों से ख़रीदा जाए। दोस्तों नीति आयोग तो यह कह रहा है कि इंडिया से ख़रीदा जाए सामान, मुद्दा ये चल रहा है बीएसएनएल कह रहा है कि अगर इंडिया से ख़रीदा जाता है तो जो 25% इंक्रीजमेंट है उसका पैसा कहाँ से आएगा। ऑलरेडी कंपनियां बीएसएनएल और mtnl ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा घाटे में जा चुकी हैं और जो सत्तर हज़ार करोड़ रुपए का पैकेज मिला था उसका भी केवल दिया दिया गया था, केवल बोल दिया गया था, पैसा पूरा दिया नहीं गया, केवल बीआरएस का पैसा दिया गया है उसमें। और 4G के लिए पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए की व्यवस्था की गई है, लेकिन जल्दी से अगर वो नहीं आ, मिल पाता है पैसा तो बीएसएनएल अच्छे से फिर वर्क नहीं कर पाएगा। और अगर इंडिया से ख़रीदता है तो गवर्नमेंट को और इसके लिए सपोर्ट करना होगा। अगर गवर्नमेंट चाहती है कि चाइनीज़ माल यूज़ ना हो या कोई भी विदेशी माल यूज़ ना हो तो दोस्तों गवर्नमेंट के लिए इसके लिए फुल सपोर्ट करना होगा। अगर गवर्नमेंट भी इसके लिए सपोर्ट नहीं करती है और बाहर से भी सामान नहीं खरीदने देती है तो एक बार ये बीएसएनएल को फिर से एक पिछाड़ने वाली बात हो गई।
क्योंकि ऑलरेडी जो कंपनियाँ हैं प्राइवेट टेलीकॉम सेक्टर की, वो चाइनीज़ माल या फिर और भी विदेशी माल यूज़ कर रही हैं, तो उनके लिए कुछ कोई दिक्कत नहीं है। केवल और केवल अब फ़िलहाल केवल और केवल bsnl खरीद रहा है फोर जी के इक्विपमेंट, उसी के लिए ये दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि पहले से जो कंपनियां हैं प्राइवेट टेलीकॉम सेक्टर की वो तो चल ही रही हैं। यही एक कंपनी ऐसी है जो नहीं चल रही है, घाटे में चल रही है, और जो अब अपने टू जी थ्री जी को अपग्रेड कर रही है फोर जी में। दोस्तों आपके लिए एक बात ये भी बताना चाहूँगा कि अगर bsnl का फोर जी में और देरी लगती है तो काफ़ी ज़्यादा ये बुरी बात है, क्योंकि सब कुछ बात करें तो फोर जी पर ही टिका हुआ है। दोस्तों ना तो bsnl के टावर अच्छे से चल पा रहे हैं, लाइट आ जाती है, बिजली आ जाती है तो चल जाता है, नहीं आती है कोई बात ही नहीं है, ऐसा ही पड़ा रहता है। चल जाए तो भी ठीक है, नहीं चल जाए तो भी ठीक है, क्योंकि ना तो ये लोग डीजल की भरपाई कर पा रहे हैं और ना ही अच्छे से कुछ मेंटेनेंस कर पा रहे हैं। टावर ख़राब पड़े हैं तो ख़राब पड़े हैं दो दो महीने तक, क्योंकि पैसा ही नहीं है, जो एम्प्लॉई हैं उनकी सैलरी तक नहीं दे पा रहा bsnl, तो ऐसे में कौन इसके लिए देखे। दोस्तों आपके लिए एक बात और बता दूं कि जो सैलरी थी मई की सैलरी, मई की सैलरी तो पे कर दी गई है, और अब जो है जून की सैलरी के रिगार्डिंग ऐसी कुछ खास न्यूज़ नहीं है जिससे कि आपके लिए सॉलिड वो दे सकूं। लेकिन दोस्तों जल्दी सैलरी मिलने के चांसेस हैं, क्योंकि अब bsnl थोड़ा सा जो है ग्रो कर रहा है। आपके लिए बता दें कि कई महीने तक तो bsnl का ना तो फोर जी के बारे में कुछ रिपोर्ट आ रही थी और ना ही एम्प्लॉय की सैलरी के बारे में, सब कुछ लॉकडाउन की वजह से ठप पड़ा था। दोस्तों तीन महीने से साढ़े चार महीने, चार महीने तक का टाइम जो है ऐसे ही बीत गया। वरना अगर ये अप्रैल में पहले एक मार्च के लिए बोला था, चलो एक मार्च के लिए कैंसिल करके एक अप्रैल को कर दिया। अगर एक अप्रैल के लिए अगर काम चालू हो जाता, bsnl का जो फोर जी है वो अपग्रेड होने लगता है टू जी से थ्री जी वाला फोर जी में, तो ये काफ़ी अच्छा जो है एक प्लानिंग थी। और अब तक तीन चार महीने हो गए, काफ़ी जगह फोर जी लग चुका होता और bsnl काफ़ी उभर चुका होता, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं हुआ। तो दोस्तों जल्दी से ही जो है मिल जाएगा इसका फोर जी और सबको अच्छे से चालू होगा। bsnl के जो टावर पड़े हैं बंद वो भी चालू होंगे, और जो टावर के जो ऑयल वगैरह है, डीजल वगैरह सब कुछ, जनरेटर की व्यवस्था सब कुछ अच्छे से की जाएगी, क्योंकि फोर जी काफ़ी अच्छा इसका चलने वाला है और सारे कस्टमर जो इसके लिए चूज़ करेंगे। तो दोस्तों और contract worker की सैलरी मैंने बता दी थी कि एक महीने की दे दी गई है, और जो टावर का जो किराया होता है, जिनकी ज़मीन पर टावर लगा है, इंस्टॉल किया गया है, उनका भी दो से तीन महीने का पेमेंट दे दिया गया है, जो कि छः तारीख के लिए दिया गया था दोस्तों, छः जून के लिए दिया गया था। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो के लिए लाइक करते जाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा, ताकि आपके लिए हर एक नोटिफिकेशन मेरी मिलती रहे। दोस्तों आपके लिए एक बात और बताना चाहूँगा कि आप लोग वीडियो को शेयर नहीं करते हैं, ताकि जो आपके साथी एम्प्लॉय हैं उनको भी पता चल सके, उनके साथ वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा।
हर एक सिचुएशन से वो अपडेट रह सकें क्योंकि क्या क्या चल रहा है। दोस्तों फ़िलहाल ऐसा है कि बहुत सारे चैनल्स हैं जो कि फालतू की न्यूज़ भी बना रहे हैं, तो उनसे बचें और अच्छे चैनल्स को यूज़ करें। मैं ये नहीं कह रहा कि मेरे ही चैनल्स को यूज़ करें, मैं, मैं कोशिश करता हूँ कि अच्छे से आपके लिए एक्सप्लेन कर सकूँ जो भी न्यूज़ है, जो भी अपडेट है। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। बाय दोस्तों।